नमस्ते बच्चों, कक्षा नौ, विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है तेरहवीं। तेरह पॉइंट तीन तक के क्वेश्चन अपने पिछली वीडियो में हल कर चुके हैं। तेरह पॉइंट चार इसके आगे के क्वेश्चन अपने इस वीडियो में देखेंगे। तो तेरह पॉइंट चार में अपने को गोले के बारे में ज्ञात करना है कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र आपको पता होना चाहिए, चार पाई आर स्क्वायर, बस आर की वैल्यू अपने पास हो तो अपने ज्ञात कर लेंगे। तो इसने त्रिज्या दे रखी है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, बस सिंपल सा ही है कि चार पाई का मान बाईस बटा में सात, त्रिज्या क्या है दस पॉइंट पांच गुना दस पॉइंट पांच। आर स्क्वायर का मतलब ये होता है कि त्रिज्या को कितनी बार गुणा करना है, दो बार गुणा करना है। तो अब इसको हल कर लोगे, सात एकम सात और सात पांच है पैंतीस, पंद्रह चौका साठ, छह गुना दो बाईस गुना दस पॉइंट पांच, चार पाई आर स्क्वायर है तो चार पंद्रह चौके साठ, और इसको आगे हल करोगे तो अपने पास आ जाएगा तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। इस गोले का आयतन इतना, क्षेत्रफल इतना आ गया। अब दूसरे का निकालोगे तो फिर वही चार पाई आर स्क्वायर, चार गुना बाईस बटा में सात गुना आर की वैल्यू पांच पॉइंट छह, पांच पॉइंट छह, सात आठ है छप्पन, आठ चौक है बत्तीस, तीन पॉइंट दो गुना बाईस गुना पांच पॉइंट छह। इस सभी को आप गुणा कर लोगे, गुणा करना सभी को आता है, तो यहाँ पे अपने गुणा करने में कोई भी टाइम को खराब नहीं करेंगे, अपने आगे से बस क्वेश्चन को ही समझना है, करने का तरीका अपने को समझ में आना चाहिए। इसका सूत्र भी वही रहेगा, जब गोले का है तो चार गुना बाईस बटा में सात, आर क्या है चौदह गुना चौदह, सात दूनी चौदह, चार दूनी आठ गुना बाईस गुना चौदह, आठ दूनी सोलह, सत्रह गुना चौदह, और इसको आप इससे गुना करोगे तो अपने पास आ जाएगा चौबीस चौसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो था त्रिज्या दी हुई थी। दूसरा क्वेश्चन में और इसमें अंतर इतना है, इसमें क्या दे रखा है, व्यास दे रखा है। जल्दबाजी में कभी भी ये गलती मत करना कि व्यास दिया है तो पहले क्या करो, व्यास को त्रिज्या में चेंज करो। तो व्यास को त्रिज्या में चेंज करोगे कैसे, दो से भाग देकर, सात सेंटीमीटर, इक्कीस बटा में दो सेंटीमीटर, तीन पॉइंट पांच बटा में दो सेंटीमीटर। अब क्या करना है, सभी में सेम क्वेश्चन वही सूत्र लगाना है। चार गुना बाईस बटा में सात गुना सात गुना सात से सात कट गया, सात चौके अट्ठाईस गुना बाईस कितना हो गया छह सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। ये खुद कर लेना, एक इसको करते हैं तो क्या आएगा, चार गुना बाईस बटा में सात गुना तीन पॉइंट पांच बटा में दो, तीन पॉइंट पांच बटा में दो, दो दूनी चार, दो से दो कट गया, पॉइंट पांच, ठीक है, पांच दूनी दस, ये हो गया ग्यारह गुना तीन पॉइंट पांच, ग्यारह पांच है पिचपन, पांच ग्यारह तीन तैतीस और पांच अठतीस पॉइंट पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये अपने पास आ गया दूसरा क्वेश्चन। सेम ही सूत्र लग रहे हैं दोनों में। अब इन्होंने क्या पूछा है? अर्ध गोले का। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देखो क्या पूछा है, अर्ध गोले का। तो देखो संपूर्ण गोले का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो तो चार पाई आर स्क्वायर होता है, अर्ध गोले का होता है तीन पाई आर स्क्वायर। अर्ध गोले का कितना होता है? तीन पाई आर स्क्वायर, बस और कोई भी अंतर नहीं है। तो अपने पास देखो आर की वैल्यू दे रखी है, तो तीन गुना बाईस बटा में सात गुना आर क्या होगा, दस गुना दस, तो बाईस दिया छियासठ, छियासठ सौ बटा में सात, इसको इससे भाग दोगे तो अपने पास सात नहीं में तिरसठ, तीन तीस, सात चौके अट्ठाईस, दो बीस, सात दूनी चौदह, सात आठ है छप्पन पॉइंटों में कुछ आएगा। तो ये अपने पास इतना ही लगभग मान लो कि ये इतना लगभग अपने पास क्वेश्चन आ रहा है। तीसरा क्वेश्चन। अब देखो चौथा क्वेश्चन कि एक गोलाकार गुब्बारे में हवा भरने पर उसकी जो त्रिज्या है वो क्या हो जाती है, सात सेंटीमीटर से चौदह सेंटीमीटर हो जाती है। इन दोनों स्थितियों में पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात क्या है? पहले पृष्ठ क्षेत्रफल किसके लिए निकालोगे, सात सेंटीमीटर के निकालोगे, फिर निकालोगे चौदह के लिए, दोनों में क्या करना है, भाग देना है। त्रिज्या आर बराबर सात के लिए, आर बराबर चौदह के लिए, इसके लिए भी चार पाई आर स्क्वायर है, इसके लिए भी चार पाई आर स्क्वायर है। तो चार गुना अनुपात निकालना है तो सीधे देखो चार पाई से चार पाई कट जाएगा, यहाँ पे भी आर स्क्वायर बचेगा, यहाँ पे भी आर स्क्वायर. इसकी आर कितनी है, सात गुना सात, इसकी आर कितनी है, चौदह गुना चौदह, ठीक है। सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, तो एक अनुपात कितना आएगा, चार आएगा। चाहे आप पहले इसको हल करके निकाल लो, इसको अलग हल कर लो, इसके अलग हल कर लो, फिर भी आपका अनुपात क्या रहेगा, यही अनुपात रहेगा। अब देखो पांचवा क्वेश्चन, पीतल से बने एक अर्ध गोलाकार कटोरे का जो व्यास है वो क्या है, इतना दे रखा है अपने को, सोलह रुपये इतने की दर से आंतरिक जो कलई करानी है उसका क्या है, व्यय ज्ञात करना है, व्यास दे रखा है। सबसे पहले क्या ज्ञात करो, त्रिज्या ज्ञात करो। अर्ध गोला है, अर्ध गोले के आंतरिक बस पृष्ठ पर ही कली करानी है, ऊपर वाले पृष्ठ पर कली नहीं होगी, तो उसका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होगा टू पाई आर होगा, क्योंकि ये देखो ये अर्ध गोला है, बस अकेले इस पृष्ठ पर कली होगी, इस पर नहीं होगी। इस पर होती तो पाई आर स्क्वायर एक्स्ट्रा लगता, इसीलिए वो था थ्री पाई आर स्क्वायर. अब इसका सूत्र क्या रहेगा, टू पाई आर स्क्वायर रहेगा। क्या दे रखा है, व्यास दे रखा है, डी की वैल्यू दे रखी है दस पॉइंट पांच सेंटीमीटर, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, दस पॉइंट पांच बटा में दो, तो दो गुना बाईस बटा में सात गुना दस पॉइंट पांच बटा में दो, दस पॉइंट पांच बटा में दो, दो से दो कट गया, दो से काटा ग्यारह, इसको सात से काटोगे सात एकम सात, सात पांच है पैंतीस, सात पाँच पैंतीस, ये अपने पास क्या है? दस पॉइंट पाँच ये। ठीक है, इसको हल करोगे तो अपने पास आ जाएगा एक सौ तिहत्तर पॉइंट पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हल किया तो अपने पास ये आ गया एक सौ तिहत्तर पॉइंट पच्चीस। अब देखो इस लाइन को ध्यान से देखो कि सोलह रुपए प्रति सौ सेंटीमीटर स्क्वायर में लगते हैं। कि सौ सेंटीमीटर स्क्वायर का जो खर्चा आता है कितना आता है? सोलह रुपए आता है। तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर का खर्चा कितना होगा? सोलह बटा में सौ, और इतने का खर्चा क्या होगा? गुना में आ जाएगा एक सौ तिहत्तर पॉइंट पच्चीस। क्या आ जाएगा गुना में एक सौ तिहत्तर पॉइंट पच्चीस। तो इसको हल करोगे तो कितना आ जाएगा? सत्ताईस पॉइंट बहत्तर रुपए। कितने रुपए आ जाएंगे? सत्ताईस पॉइंट बहत्तर रुपए। अब देखो छठा क्वेश्चन क्या दे रखा है। छठा क्वेश्चन कि उस गोले की त्रिज्या ज्ञात करनी है जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल दे रखा है, उल्टा दे रखा है। अपने गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? चार पाई आर स्क्वायर, वही अपने को कितना दे रखा है? एक सौ चौपन। चार गुना बाईस बटा में सात गुना आर स्क्वायर इक्वल टू एक सौ चौपन। आर स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है एक सौ चौपन, सात नीचे था, सात कहाँ जाएगा? ऊपर। ऊपर वाली संख्याएं कहाँ आएगी? नीचे। ठीक है, अब इसको काट लो, बाईस सात होते हैं एक सौ चौपन। आर स्क्वायर इक्वल टू क्या है? सात गुना सात बटा में दो गुना दो लिख दो चार को, तो आर की वैल्यू क्या आएगी? सात बटा में दो, क्योंकि स्क्वायर में से जोड़े में से एक चीज बाहर आती है। दो सात है, एक सात बार आ गया, दो दो थे, एक दो बार आ गया, सात बटा में दो। सात बटा दो को आगे हल करके भी लिख सकते हो, तीन पॉइंट पांच किस में है? सेंटीमीटर में है, तो ये भी क्या हो जाएगा? सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार आप इसको हल करके लिख सकते हो। तो ये था आपका छठा क्वेश्चन। इसके बाद देखो आगे के जो क्वेश्चन है उनको हल करते हैं। आगे आपको दे रखा है सातवां क्वेश्चन, चंद्रमा का जो व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का लगभग क्या है? एक चौथाई है। इन दोनों के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करना है। वही बात आ गई कि जो चंद्रमा का व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है। कि पृथ्वी का व्यास यदि आप मानो आर, तो चंद्रमा का व्यास क्या आ जाएगा? एक बटा में चार आर। तो इसकी त्रिज्या क्या होगी? इसकी आधी। इसकी त्रिज्या क्या होगी? इसकी आधी। इसकी त्रिज्या ये होगी। ठीक है, अब देखो दोनों में अनुपात ज्ञात करना है। चंद्रमा का व्यास पृथ्वी इन दोनों के, अपने को नहीं बताया पहले किसको लिखना है कुछ भी, तो पहले पृथ्वी को ही लिख लो चाहे चंद्रमा को लिख लो। ठीक है, पहले पृथ्वी को लिखते हैं, चंद्रमा पहले लिखा, चलो चंद्रमा को पहले लिखते हैं। चंद्रमा अनुपात क्या है? पृथ्वी। ठीक है, क्षेत्रफल का सूत्र का वही होगा चार पाई आर स्क्वायर। इसका भी क्या होगा? चार पाई आर स्क्वायर। चार पाई से चार पाई कट गया। चंद्रमा का क्या है? ये वाला। ठीक है, तो एक बटा में चार दूनी आठ, इसका जो व्यास दे रखा था तो त्रिज्या तो क्या होगी? यही होगी।
चंद्रमा का व्यास दे रखा है कि पृथ्वी के व्यास का क्या है, लगभग एक चौथाई है, तो त्रिज्या तो इसकी आठ ही होगी, आठ का स्क्वायर। इसकी क्या है, एक बटा में दो का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर से स्क्वायर को काट लो तो ये बचेगा एक बटा में आठ अनुपात एक बटा में दो। तिरछा गुणा करोगे तो क्या आएगा, दो अनुपात आठ, दो एकम दो, दो चौके आठ, कितना आया, एक अनुपात चार अपने पास आ गया। इसके बाद देखो आठवां क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक अर्ध गोलाकार कटोरे की जो मोटाई दे रखी है और उसका आंतरिक त्रिज्या दे रखी है और बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है। मोटाई दे रखी है और देखो बाहरी का ज्ञात करना है, आंतरिक त्रिज्या दे रखी है और मोटाई दे रखी है, तो फिर बाहरी जो त्रिज्या होगी वो क्या होगी, इन दोनों का योग होगी। ये देखो ये होगी मोटाई तो ये चीज होगी और आंतरिक त्रिज्या ये होगी, तो ये बाहरी का निकालना तो ये पूरा होगा ना, तो बाहरी क्या होगा, पांच प्लस पॉइंट दो पांच, कितना हो गया पांच पॉइंट दो पांच। अब अर्ध गोलाकार है तो बाहरी बाहरी निकालना है अकेला, तो टू पाई आर स्क्वायर, तो दो गुना बाईस बटा में सात गुना पांच पॉइंट दो पांच गुना पांच पॉइंट दो पांच हल करोगे तो एक सौ तिहत्तर पॉइंट पच्चीस आ जाएगा अपने पास सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके बाद देखो नौवा और लास्ट क्वेश्चन, एक आर लंबवर्तीय बेलन है और उसकी आर त्रिज्या वाला गोले को पूर्णतः घेरे हुए है, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, चार पाई आर स्क्वायर। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्या होता है, टू पाई आर एच। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है, two pi R H. H की जगह क्या हो जाएगा, गोले का जो व्यास है वही आएगा गोले का, तो एच की जगह आ जाएगा टू आर, तो टू आर आते ही दो को दो से गुना करोगे तो ये भी क्या हो जाएगा, चार पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। फिर पूछा है इन दोनों का अनुपात, दोनों सेम सेम ही है तो इनका अनुपात क्या आ जाएगा, एक अनुपात एक। एच की जगह दो आर क्यों आया, क्योंकि एच क्या है, बेलन की ऊंचाई है, ये बेलन है, ये गोला है, बेलन की ऊंचाई ये है एच और ये गोला है, ये इसकी त्रिज्या, ये इसकी त्रिज्या दुगुना हो गया ना, तो एच की जगह दो आर इसलिए आया, ठीक है। ये आपकी जो प्रश्नावली है तेरह पॉइंट चार ये पूरी हुई। धन्यवाद। आगे की जो प्रश्नावली है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे।